हेलो एवरीवन वेल्कम बैक टो एल्यूम साइन्स क्लास नूबर 297 और आज हम एक केस देखेंगे केस ऑफ पेपड मौत पहले यह देखते हैं कि पेपड मौत एक्चल में है क्या मौत हम सबको पता है एक इंसेक्ट होता है ठीक है मौत बेसिकली एक ग्रूप अफ इंसेक्ट इसको पेपड मौत इसलिए कहा गया विकॉज अगर आप इनको देखोगे तो इनके उपर कुछ इस तरह से डाक स्पोर्ट प्रेजट होता है तो ऐसा लगता है कि इनको पेपर किया गया है इनके विंग्स के उपर करना मतलब कि किसी बड़े सर्फेस पे छोड़े- इनको पेपरिंग बोलता है इनी डाक स्पोर्ट की वज़े से जो इनके विंग्स पे प्रेजंट है इनको पेपर मौत कहा जाता है इस इंसेक्ट की यानि पेपर मौत की दो डिफरेंट स्पीचिस की हम यहां पर बात करेंगे जिसमें से पहली है बिस्टन बिटुलेरिया तिपी का, और सेकेंड है बिस्टन-बिटुलेयरिया कार्वनिका, ठीक है? अब इन दोनों स्पिशीज में जो मेंड डिफ्रेंस है वो है, इनके विंक के कलर का, जो बिस्टन-बिटुलेयरियरीयर टिपीका है, यह लाइट विंड है, यानि इसके जो विंक्स हैं आपको यहां पर एक पूरा mechanism यह जो इनकी कहानी सुना रहा हूं वो कैसे natural selection को प्रूव करती है हमारे evolution point of view से उसको हम यहां पर study करेंगे इसलिए यह जो बिस्टन ब्यूटरिया का example है इसको एतना जो है study किया जाता है evolution के अंतर ले चलता हूं मैं आपको काफी सालों पहले 1850 के आसपास इंग्लेंड के areas में हम सबने history में पढ़ा है कि 1850 वह time था जब इंग्लेंड में industrial revolution start हुआ था यानि उद्योग बढ़े थे इंडस्ट्री बढ़ी थी वहां पर तो इंडस्ट्रिलाइजेशन से पहरे अगर हम देखें तो pollution बहुत कमता है अब pollution अगर बहुत कमता तो we all know कि जहां पर pollution नहीं होता वहां पर likens का growth बहुत अच्छा होता है in fact यह question भी exam में आता है कि अगर किसी एरिया में likens present नहीं है तो वो क्या साबीत करता है वो यह साबीत करता है कि उस एरिया में sulfur pollution बहुत जादा है air pollution बहुत जादा है वहां पर likens grow नहीं कर पाते है तो जब pollution बहुत कम था इंग्लेंड के उन एरियाज में तो जो जो पेडों की जो बार्क थी उस पर अच्छा का सा लाइकन का growth था और लाइकन हम सब जानते है लाइकन इस light अब आप खुद देखो जो लाइट बैग्राउंड है उस लाइट बैग्राउंड में आपको कौन सा मौत क्लियर दिख रहा है आप जो है इस डार्क वाले मौत को बहुत आसानी से देख सकते हो जबकि लाइट विंग्ड मौत एक तरस इसको इस रिजन की वज़े से जो लाइट विंग्ड मौत है वो इतना इसली नहीं दिख पाता और यह अपने प्रिडेटर जो की बिसिकली एक बर्ड है बर्ड इसको नहीं खापा देती जिसकी वज़े से यह सर्वाइव कर गए जबकि जो ब्लैक मौत है जो डार्क विंग्ड म बहुत है उनका नंबर बहुत ज़्यादा देखने को मिलता था और डाक विंग्ड मौत का नंबर बहुत कम देखने को मिलता था फिर टाइम बढ़ता गया और इंडस्ट्रिल रेवलिशन बहुत चरब पे पहुँचा अच्छी आशी इंडस्ट्री वहां पे डवलप जब में पल्यूशन बहुत ज़्यादा हो गया था उस वक्त जो मेजर एनर्जी सोर्स था वह था कॉल तो एक्स्टंसिव कोल बर्निंग की वज़े से वी ओल नो कि सलफर रिलीज होता है तो हाई सलफर पल्यूशन था है इंग्लेंड में उस वक्त इंडस्ट्रिल एरियास में ठेक हो एंड् we all नोकिंज फुर्फर फनिशन ऐरियास में जो है लाइकन्स की भॉथ नहीं होती अब लाइकन्स की नहीं होती ह कि और्क रहता है तो आर्क कलार्ड बार्क किलियर दिखने लगा तो कुछ छ ऐसा पिक्चर वो गया यहाँ पर कि जो बार्क भार्क हो एक् जो शूट और जो स्मोक इंडस्ट्री से निकलता था वो यहीं आपका डिपॉजिट होने लगा जिसकी विजह से और ज्यादा डार्क दिखने लगे अब आप क्लियर देख सकते हो कि इस डार्क बैक्ग्राउंड में आपके पास में दो ऑप्शन है यह अपना डार्क विंग क्लियरली विजुलाइज दी लाइट विंग्ड मॉथ जबकि डार्क विंग्ड मॉथ को एक तरह से कैमफलेज मिल रहा है उसकी वजह से क्या हुआ कि लाइट विंग्ड मॉथ प्रिडेटर्स को आसानी से लिखने लगे तो उनका नंबर दीरे-दीरे कम होता गया क्योंकि वो प्रिडेटर्स का शिकार बनते गए जबकि डार्क विंग्ड मॉथ को बहुत अच्छा कैमफलेज मिला और वो सर्वाइफ कर गए यानि कि आप यह कह सकते हो कि सर इनीशली बिफोर इंडस्ट्रियल रेवलुशन लाइट विंग्ड मॉथ का नंबर जादा था और उसक इस लिए इस लिए इसको इंडस्ट्रियल मेलानिजम का जाता था था इस वन अफ दी बेस्ट एक्जामपल जो स्टडी के जाता है नेचुरल सलेक्शन के अंदर कि किस तरह से नेचर उस स्पीशी को सलेक्ट कर रही है जिसके पास में सर्वाइबल ऑप दिफी टेस्ट आम नेचर उसी को सलेक्ट करेगा और उसी का नमबर बढ़ेगा यही है नेचुरल सलेक्शन और इस पेपर मौत के एक्जामपल को का जाता है इंडस्ट्रियल मेलानिजम इसके पीछे काकर हम साइंटिफिक देखें तो देखो पहले हमें पता है बिफोर इंडस्ट्रियल ग्र कलर है डाक कलर हो गया ठीक है और बाद में डाक कलर मौत को केमफलेज मिलने लगा और इसका नमबर बढ़ता गया और इसका नमबर दीरे-दीरे कम होता गया तो यह एक क्लासिकल एक्जामपल है नेचुरल सेलेक्शन का बड़े एक बात आपको ध्यान रखनी है यहां पर क विवी और भी के कमिलीं लिएट इसकतों गया या डाक विंड capaz निजारं varies कि तो ग rumors गया नहीं तक पह Ooh, कि घृझ मत ईसका नमबर हमसं गया ज्यादा यह तो किस तथा से नेचर में बदलाव के साथ इसिचेज में बदलाव होता है और nature की तरह से उनी species को select करता है जो अपने surroundings जो अपने nature environment में easily survive करने की capability रखते हो यही है natural selection हम 1920s के बाद की भी बात करें अगर तो जब हमें बाद में यह समझ भाया post industrial revolution की अगर इसी तरह से pollution करते रहे तो हमारा यह जो earth है जो हमारा planet है वो inhospitable रहे हो जाएगा हम यहां इतना easily survive नहीं कर पाएंगे तो उसके बाद में industries पर checks होने लगे industries पर बहुत इस तरह से steps उठाए गए ताकि pollution को minimize किया जाया सके तो recent years की बात करें तो हमने सबसे पहले तो coal पर dependency कम की reduced use चलने लगा coal का विकॉस हमने उसके बाद में electricity आ गई तो energy का में सोर्स हमारे पास में electricity हो गया तो हमारा coal पर dependence कम हो गया जैसे एक example लेता हूं मैं जैसे trains हो गई trains आप सब को पता पहले coal पर चलती थी और अब सब कुछ electricity पर चलता है तो इस तरह से coal से electricity पर आए industrial pollution को बहुत कम किया इंडस्ट्रीज में ऐसे हमने devices और techniques यूज़ की जिससे suit जो है filter out हो सके harmful gases जो है वह वहीं पर trap की जा सके जब यह सब measures किये गए तो बाद में हमें हमें यह realize हुआ और यह study की गई कि जो light colored moth है उसका population फिर से बढ़ने लगा getting my point तो आप यह बोल सकते हो कि initially before इंडस्ट्रील रेवल्यूशन लाइट मौट साथा थे फिर जब pollution बहुत जादा था तो डाक विंड का नंबर इंक्रीज हुआ उसके बाद जैसे हमने इंडस्ट्रील मेलनिसम को या यह बपड मौत का एक्जामपल को केवल हमने किसी एक इनी इंग्लेंड के ही areas में देखा नहीं ऐसा नहीं है अगर हम यह सके Pittsburgh की बात करें now this area this is the Pennsylvania जो यह समें प्रसेंट उस Pennsylvania के Pittsburgh area में भी हमने इंडस्ट्रील मेलनिसम को study किया है और उसके लावा इंग्लेंड के इन पार्ट में इंडस्ट्रील मेलनिसम को बहली भाती इस्टडी किया है जिसमें करीब 70 different species of moth जो इंग्लेंड में और Pittsburgh इसमें 100 species of moth पे भी इंडस्ट्रील मेलनिसम को बहुत extensively study किया बस that's it thanks a lot for watching us उम्मीद है कि आपको ए पेपर मौत का example और natural selection बहुत अच्छे से समझ में आया होगा thanks a lot for watching us stay connected with us for more such interesting videos biology को और बहतर और आसान बनाने के लिए जुड़े रही है हमारे Illum Science channel के साथ में thank you